नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। हाल ही में उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग यानी कि डीपीआईआईटी के द्वारा एफडीआई से संबंधित आंकड़े जारी किए गए, जिसके अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 के प्रथम छमाही में एफडीआई में 15% की वृद्धि हुई और यह बढ़कर हुई 30 अरब डॉलर, जबकि पिछले वित्तीय वर्ष यानी 2019-20 के पहली छमाही में एफडीआई की मात्रा थी 26 अरब डॉलर। वहीं 2020-21 के अप्रैल से सितंबर माह मतलब प्रथम छमाही में एफडीआई को आकर्षित करने वाले जो प्रमुख क्षेत्र रहे हैं वे हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं हार्डवेयर, सेवाएं, ट्रेडिंग, रसायन और ऑटोमोबाइल। जबकि सिंगापुर 8.3 अरब डॉलर के निवेश के साथ भारत में एफडीआई का सबसे बड़ा स्रोत बनकर उभरा। इसके बाद America, Cayman Island, Mauritius, Netherland, Britain और फ्रांस का स्थान रहा है। 2008 से 14 की अवधि में जितना एफडीआई का प्रवाह हुआ था उससे 55% ज्यादा एफडीआई का प्रवाह 2014 से 20 की अवधि में हुआ। अब हम यह देखते हैं कि एफडीआई है क्या। एफडीआई निवेश का एक प्रकार है जिसमें निवेशक के द्वारा किसी अन्य देश में या तो अपनी औद्योगिक इकाई की स्थापना की जाती है या उस देश में मौजूद जो औद्योगिक इकाई है उसका एक्विजिशन या उसके साथ अपनी कंपनी का मर्जर कराया जाता है। एफडीआई दो प्रकार के होते हैं, पहला ग्रीनफील्ड एफडीआई और दूसरा ब्राउनफील्ड एफडीआई। ग्रीनफील्ड एफडीआई का मतलब है नई परियोजनाओं में किया गया निवेश, जबकि ब्राउनफील्ड एफडीआई का मतलब है पहले से मौजूद परियोजना में किया गया निवेश। वहीं सूचीबद्ध कंपनी में 10% या उससे ज्यादा का बाहरी निवेश एफडीआई की श्रेणी में आता है। भारत में एफडीआई की अनुमति दो तरीके से दी जाती है, पहला स्वतः चालित मार्ग और दूसरा सरकारी मार्ग। स्वतः चालित मार्ग के अंतर्गत एक निवेशक को निवेश करने से पूर्व सरकार या आरबीआई से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं होती है। उसे केवल इतना करना होता है कि जिस स्थान पर वह निवेश कर रहा है उस स्थान से संबंधित आरबीआई के क्षेत्रीय कार्यालय को रेमिटेंस और उसने जो शेयर जारी किया है उसकी जानकारी उसे 30 दिनों के भीतर देनी होती है और यह जानकारी देना अनिवार्य है। और अगर हम सरकारी मार्ग की बात करें तो केवल 11 क्षेत्रों में होने वाली एफडीआई को इसकी अनुमति की आवश्यकता होती है और इसमें एफडीआई के द्वारा जो निवेश किया जाता है उस निवेश को अनुमति प्रदान करने का कार्य अगर एफडीआई की मात्रा 5000 करोड़ रुपए से ज्यादा है तो फिर यह कार्य करता है cabinet committee on economic affairs.
जबकि 5000 करोड़ रुपए तक के एफडीआई की अनुमति पहले फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड के द्वारा दी जाती थी, लेकिन अब यह कार्य फॉरेन इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन पोर्टल के माध्यम से किया जाता है। इस पोर्टल पर एफडीआई हेतु ऑनलाइन सिंगल पॉइंट इंटरफेस की सुविधा प्रदान की गई है। डीपीआईआईटी या department for promotion of industry and internal trade इस पोर्टल के माध्यम से जो ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करता है उसे संबंधित मंत्रालय एवं विभाग को दो दिन के भीतर भेज देता है। अब अगर गैर सुरक्षा क्षेत्र से संबंधित एफडीआई है आठ सप्ताह तक, और अगर सुरक्षा क्षेत्र से संबंधित एफडीआई है तो दस सप्ताह तक अनुमति देनी होती है। वहीं वैसे प्रत्येक एफडीआई आवेदन को गृह मंत्रालय के अनुमति की भी आवश्यकता होती है अगर वह दूरसंचार उपग्रह प्रसार क्षेत्र से संबंधित है और अगर यह एफडीआई पाकिस्तान या बांग्लादेश से हो रहा है। कोरोना के काल में एफडीआई के नियम में परिवर्तन किया गया। इसके अनुसार भारत की सीमा से सटे देशों से एफडीआई आने पर सरकार की मंजूरी अनिवार्य होगी। इसका उद्देश्य मुख्य रूप से यह है कि चीन की कंपनी के द्वारा भारतीय कंपनियों के अधिग्रहण की जो नकारात्मक नीति है उसको हतोत्साहित करना। इस प्रकार इस वीडियो में हमने हालिया एफडीआई से संबंधित जो आंकड़े जारी किए गए उस पर नजर डाली। साथ ही साथ हमने यह देखा कि एफडीआई क्या है और भारत में एफडीआई से संबंधित क्या प्रावधान है। ये रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि निम्न देशों को भारत में एफडीआई के आकार के आधार पर अधिक से कम के क्रम में सजाएं। पहला सिंगापुर, दूसरा अमेरिका, तीसरा मॉरिशस, चौथा ब्रिटेन। सही विकल्प का चयन करें। ऑप्शन ए तीन चार दो एक, ऑप्शन बी एक दो तीन चार, ऑप्शन सी चार तीन दो एक और ऑप्शन डी दो तीन एक चार। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.